हेलो विद्यार्थियों, कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ सभी स्वस्थ होंगे। Magnet Brains Hindi में आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ और साथ ही साथ हर बार की तरह ये आशा भी करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ हैं, प्रसन्न हैं, जहाँ भी हैं बड़े खुश होकर अपने आप का ख्याल रख रहे होंगे, बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे और नियमित दिनचर्या का पालन कर रहे होंगे। हमेशा कहूँगी भाई, मैं तो ये कहना छोड़ूंगी नहीं, <laughs> ये मत सोचना कि यार मैडम हमेशा कहती हैं, तो ये अच्छा है ना, जब हम बार-बार किसी कार्य को या किसी बात को सुनते हैं तो वो हमारे मन और मस्तिष्क में विराजित हो जाती है। मैं यही चाहती हूँ कि स्वस्थ रहने की बात, दिनचर्या का पालन करने की बात आपके मन और मस्तिष्क में विराजित हो जाए। और एक बात मैं आपसे कहना चाहूँगी कि बेटा, जो भी आप के कुछ डाउट्स हैं या कुछ अच्छा भी लगता हो तब भी आप कमेंट करके बताइए, ताकि मुझे पता चले कि और आप क्या चाहते हैं और कौन-कौन सी बातें हैं या कौन-कौन से प्रश्न हैं जिनका अभी भी समाधान नहीं हो पाया है। सब कुछ आप बता सकते हैं। कमेंट जब मैं देखूंगी तो आपके प्रश्नों के उत्तर अवश्य दूंगी। चलिए तो हम चलते हैं अपनी कक्षा बारहवीं, जी हाँ, bihar board की पाठ्य पुस्तक हिंदी की पाठ्य पुस्तिका दिगंत भाग दो के पाठ दस के बहुविकल्पीय प्रश्नों की ओर। अधिनायक, अधिनायक रचयिता हैं नई कविता के प्रखर कवि रघुवीर सहाय जी, जो आधुनिक काल के कवि भी माने जाते हैं। अरे कहीं प्रश्न ना जाए, नहीं तो उत्तर मैंने पहले ही दे दिया। <laughs> भाई ये हैं आपके बहुविकल्पी प्रश्न, अर्थात वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जो हर एक परीक्षा में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। केबीसी आपने सबने देखा होगा, केबीसी सबके मुंह मस्तिष्क में जबान पर छाया हुआ है कि ये रहा आपका प्रश्न और आपका समय शुरू होता है। अब प्रश्न रहेगा एक, विकल्प रहेंगे चार, समय निश्चित समय अवधि के अंतर्गत आपको सही विकल्प चुनना है। लेकिन यहाँ पर आपको लचीलापन दिया गया है कि कोई निश्चित समय अवधि नहीं है। ध्यानपूर्वक, अभी की मैं बात बता रही हूँ, परीक्षाओं में तो होगी बेटा, तो प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ना ही होगा। कभी-कभी जल्दबाजी में होता क्या है कि हम प्रश्न में नहीं है को है और है को नहीं है पढ़ लेते हैं और बस फिर हम रह जाते हैं और हम मतलब इतना पछताते हैं कि ये मुझसे क्या हुआ यार, ये मैंने क्या कर दिया, गलती क्यों हो गई जबकि मैं ये जवाब जानता था। इसलिए सही से आपको हर एक प्रश्न पढ़ना है। प्रश्न सही से पढ़ोगे तो उत्तर की तरफ आपका मस्तिष्क जाएगा। कब? जबकि आपने प्रीवियस वीडियो बहुत ध्यानपूर्वक पढ़े हैं और सुने हैं। अधिनायक शीर्षक कविता किस तरह की कविता है? पहला विकल्प है हास्य प्रधान, नहीं। दूसरा विकल्प खा व्यंग्य प्रधान, तीसरा रोमांस प्रधान, या फिर घ वीर रस से भरी हुई वीर प्रधान। क्या है? बोलो बोलो बोलो, मैंने कुछ सुनाई दिया है, कुछ बोल रहा है बच्चा, जल्दी बोलो। ये कविता है व्यंग प्रधान। वाह, बहुत बढ़िया, व्यंग्यात्मक कविता है। कवि रघुवीर सहाय जी ने उन नेताओं पर, उन व्यक्तियों पर, उन सत्ताधारियों पर, उन तानाशाहों पर व्यंग किया है जो अपने आप की सत्ता हमेशा कायम रखना चाहते हैं। ठीक है, अगला, रघुवीर सहाय किस काल के कवि हैं? ओ हो, ओके, याद है शुरुआत में मैंने कुछ बात कही थी, यदि आपने सुना है तो तुरंत आपने उत्तर देख लिया होगा और चुन लिया होगा। किस काल के कवि हैं? पहला दिया है आधुनिक काल, दूसरा है रीति काल, तीसरा है आदिकाल और चौथा है छायावाद। हाँ, ओके, क्या लगता है? आधुनिक काल। जी हाँ, आधुनिक काल अर्थात जो नई कविता की रचना की गई या नई कविता, जब कभी इस तरह के ऑप्शन सजाए ना, तब आपको नई कविता को भी टिक करना होगा। ठीक है, अगला है रघुवीर सहाय जी का जन्म कहाँ हुआ था? पहला आगरा उत्तर प्रदेश, दूसरा इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, तीसरा कानपुर उत्तर प्रदेश, या फिर चौथा लखनऊ उत्तर प्रदेश। यार देखो ना, इन्होंने उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मतलब चारों में उत्तर प्रदेश दे दिए। अब बताओ स्थान कौन सा था? आगरा था, इलाहाबाद था, कानपुर था या लखनऊ था? यदि इनकी जगह कुछ और लिखे होते तब तो हम तुरंत कह देते कि यहाँ हुआ है, यहाँ हुआ है या यहाँ हुआ था, उनका जन्म स्थान ये है। लेकिन चूंकि उत्तर प्रदेश दिए हैं, स्थान कौन से शहर में, उत्तर प्रदेश में कहाँ, ये बताइए। बताइए, लखनऊ लगता है क्या आपको? वाह, यदि लखनऊ लगा है तो सही जवाब है भाई आपका, बहुत बढ़िया। रघुवीर सहाय ने एमए किस विश्वविद्यालय से किया था? एमए किया था। अच्छा एक और बात बताओ, उन्होंने एमए किससे किया था? हिंदी से, अंग्रेजी से, उर्दू से, संस्कृत से, किससे किया था?
हम्म, बताओ जल्दी, मैं नहीं बताऊंगी। हाँ मुझे याद है बेटे, <laughs> लेकिन मैं नहीं बताऊंगी कि उन्होंने एमए किससे किया था। और ये हमारी बात सबसे पहला जो Video है जिसमें हमने कवि परिचय और व्याख्या की है, उसमें बात हुई थी कि उन्होंने इस विषय में एमए किया, कहाँ से किया ये भी बताया था। तो विकल्प हैं दिल्ली विश्वविद्यालय दिल्ली से, दूसरा लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ से, तीसरा इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद से, या फिर कानपुर विश्वविद्यालय कानपुर से। कहाँ से उन्होंने एमए किया था? तो उन्होंने एमए किया था लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ से। ठीक है, अगला, अधिनायक कौन है? कौन है अधिनायक? पहला का विपक्षी दल, दल विपक्षी दल मतलब विरोधी टीम जिसको कह सकते हैं हम, या फिर सरकारी सेवक, या फिर सत्ताधारी वर्ग। विपक्षी दल मतलब जो विरोध में खड़े होते हैं, सरकारी सेवक मतलब जो सरकारी सर्वेंट हैं, सत्ताधारी वर्ग मतलब जो हमेशा सत्ता जमाना चाहते हैं गरीब जनता पर, वो, या फिर इनमें से कोई नहीं। नहीं भैया, है तो इन्हीं में से। कौन? सत्ताधारी वर्ग। तो अधिनायक कविता में कवि ने सत्ताधारी वर्ग को अधिनायक कहा है। यहाँ पर अधिनायक नकारात्मकता को दर्शा रहा है, अर्थात जो सत्ताधारी वर्ग है, जो, जो तानाशाही वर्ग है, जो अपने आप की जिद से या अपनी सत्ता को हमेशा कायम रखते हुए खुद की एक डर या दहशत आम जनता में पैदा कर रहा है, वही कहा है उसको अधिनायक, जिसके डर से आम जनता उसकी जय जयकार कर रही है, वही है अधिनायक। तभी तो रघुवीर सहाय जी ने इस कविता में पहली पंक्ति ही लिखी है अर्थ में कि ये व्यंग्यात्मक कविता है, वास्तविक नहीं। अगला, प्रस्तुत कविता अधिनायक में हर चरना किसका प्रतिनिधि है? हर चरना, यहां पर ये क्या है? तद्भव। हमने देखा था ना, ये तद्भव रूप है। किसका तद्भव? हरिचरण का। हरिचरण का तद्भव रूप हर चरना है। ठीक है, तो अधिनायक में हर चरना किसका प्रतिनिधि है? हर चरना के माध्यम से कवि किसकी ओर संकेत करना चाह रहे हैं? पहला आम आदमी, दूसरा सत्ताधारी दल, तीसरा विपक्षी दल, या इनमें से कोई नहीं।
तो अधिनायक है सत्ताधारी वर्ग, तो हरचरना कौन है? आम आदमी, मजदूर आदमी, गरीब आदमी, जा ऐसा आदमी जिसकी कभी कोई सुनवाई होती नहीं है, जो हमेशा बेचारा भीड़ का हिस्सा बना रहता है, जिसकी कोई पहचान नहीं, जिसका कोई अस्तित्व नहीं। ठीक, अगला, हरचरना कौन है? घर का नौकर, एक आम आदमी, एक चरवाहा या कोई नहीं। अलग विकल्प दिए हैं। तो प्रश्न इस तरह से भी आ सकता है, भले ही प्रश्न समान हो। तो अब घर का नौकर है, क्योंकि अक्सर नौकरों के जो नाम होते हैं वो ऐसे ही होते हैं, रामू, श्यामू, हरचरना, है ना, इस तरह के नाम होते हैं। जबकि रामू नाम नहीं है, उसका रामचरण नाम होगा, लेकिन रामू कह दिया क्योंकि वो मजदूर है, क्योंकि वो गरीब है। तो इस तरह से यहाँ पर विकल्प कई तरीके से पूछे जा सकते हैं, प्रश्न एक तरह के हो सकते हैं। तो घर का नौकर तो नहीं है, एक आम आदमी, एक चरवाहा, चरवाहा भी गरीबी की ओर संकेत करता है, घर का नौकर भी। तो यहाँ पर एक आम आदमी का प्रतिनिधित्व या हरचरना एक आम आदमी की ओर संकेत करता है। उसको फटा सुथन्ना पहने जिसका गुण हरचरना गाता है, फटे चिते हाल में, तन ढकने के लिए जिसके पास कपड़े नहीं हैं। ये कविता संकेत करती है, व्यंग करती है उन राजनीतिज्ञों पर जो अपनी सत्ता को कायम रखने के लिए इस भोली भाली जनता का खून चूसते हैं, उन पर अत्याचार करते हैं और साथ ही साथ वो अन्य लोगों को ये दिखाना चाहते हैं कि यदि कभी हमारे विरुद्ध गए तो उसका हश्र देखो क्या होगा, उसका परिणाम देखो क्या होगा। तो जो कोई सत्य या फिर जो उस तानाशाह के खिलाफ यदि आवाज भी उठाना चाहता है तो उसको कुचल दिया जाता है, उसको ऐसे कुचला जाता है कि सारे लोगों देखो यदि तुमने ऐसा काम किया तो तुम्हारे साथ भी यही हश्र होगा। तो बेचारे चुपचाप जैसे उन्होंने आंखों पर पट्टी बांध ली हो और कार्य किए जाते हैं, जैसे वो गूंगे हों, जैसे वो बहरे हों, जैसे वो अंधे हों, आंख कान नाक मुंह होते हुए भी वो अंधे गूंगे बहरे बनकर उनकी जय जयकार करते रहते हैं। अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरा सप्तक में एक कवि के रूप में कौन सामने आए थे? अज्ञेय द्वारा संपादित, अज्ञेय दी जो अज्ञेय का पूरा नाम पता है ना, सच्चिदानंद अज्ञेय जी का, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। तो उनके अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरा सप्तक में एक कवि के रूप में कौन सामने आए थे? पहला अशोक वाजपेयी, दूसरे मुक्ति बोध, तीसरे रघुवीर सहाय, या फिर ज्ञानेंद्रपति। तो यहाँ पर आए थे रघुवीर सहाय एक कवि के रूप में। दूसरा सप्तक जब भी आएगा तब आप रघुवीर सहाय जी का नाम लिख सकते हैं, ठीक है। दूसरा सप्तक के सात कवियों में कौन शामिल हैं? पहला जयशंकर प्रसाद, रघुवीर सहाय, मुक्तिबोध या कोई नहीं। तो पुनः हम चलेंगे रघुवीर सहाय जी की ओर। अधिनायक शीर्षक कविता किस पर व्यंग्य है? व्यंग तो है, व्यंग्यात्मक कविता तो है, लेकिन किस पर? समकालीन राजनीति पर, समकालीन राजनीतिक व्यवस्था पर, सरकारी तंत्र पर या इनमें से कोई नहीं। तो समकालीन राजनीति या राजनेता है या जो व्यवस्था वहां पर है उस पर होगी। अगला, रघुवीर सहाय किस सप्तक में एक कवि के रूप में शामिल हुए? देखो वहां पर पूछा था, इससे पहले प्रश्न आया था कि दूसरा सप्तक के <laughs> सॉरी यार मैंने आंसर बता दिया, चलो ठीक है नहीं बताया मैंने, अब बता, अब आपको देखना है कि रघुवीर सहाय जी किस सप्तक में एक कवि के रूप में शामिल हुए। तो पहला सप्तक, दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक या चौथा सप्तक, जिसका संपादन किया था अज्ञेय जी ने। कौन सा सप्तक था? दूसरा सप्तक। और दूसरे सप्तक के सात कवि, सात जहां है वहां सप्तक है। जिस तरह से संगीत में सात स्वरों के मेल को सप्तक कहते हैं, उसी तरह से हिंदी साहित्य में जो सात कवियों का, अच्छा सप्तऋषि भी सुना होगा ना आपने, सप्तऋषि सुना है, हम्म, तो उस तरह दूसरा जो सप्तक है उसमें कवि रघुवीर सहाय जी शामिल हैं। रघुवीर सहाय की किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया उन्हें? कौन सी रचना थी? हम्म, हंसो हंसो जल्दी हंसो। हाँ समझ लो कि मैं ही तुमसे कह रही हूँ कि भाई हंसो हंसो जल्दी हंसो, हंसना स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होता है। दूसरा है कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियां। तीसरा वे भूल गए हैं। चौथा इनमें से कोई नहीं। तो रघुवीर सहाय जी व्यंग्यकार भी थे, व्यंग करते थे, कटाक्ष करते थे और साथ ही साथ उनमें हास्यात्मकता, उनकी रचनाओं में हास्यात्मकता भी मिलती है। तो बताइए उनकी कौन सी रचना के लिए उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? वे भूल गए हैं के लिए। ओके ओके, देखिए गुमराह ना होना जी, वे भूल गए हैं रघुवीर सहाय जी की रचना है जिसे उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया था इस रचना पर।
अगला, निम्नलिखित में कौन रघुवीर सहाय की रचना नहीं है? नहीं है, ठीक है। पहला है सीढ़ियों पर धूप में, दूसरा है दिल्ली मेरा परदेश, तीसरा जो आदमी हम बना रहे हैं, तीसरा चांद का मुंह टेढ़ा है। अब नहीं है पूछा है तो यहां एक रचना साफ रूप से दिखाई दे रही है कि ये जो है अंतिम चांद का मुंह टेढ़ा, ये गजानन माधव मुक्ति बोध की रचना है। इसका मतलब वो रघुवीर की नहीं है, रघुवीर जी की नहीं है बिल्कुल, क्योंकि ये है मुक्ति बोध जी की रचना। निम्नलिखित में से कौन सी रचना रघुवीर सहाय की है? काठ का सपना, टूटी हुई बिखरी हुई, वे लोग भूल गए हैं, या ध्रुव स्वामिनी। तो अभी हमने देखा कि उनकी इन्हीं में से एक रचना थी जिन्हें, जिस पर उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। किसको याद है जल्दी बोलो। वे भूल गए हैं? हाँ, वे लोग भूल गए हैं। अगला, रघुवीर सहाय नई दिल्ली से निकलने वाले किस अखबार के विशेष संवाददाता थे? जो नई दिल्ली से एक अखबार निकला था उसमें विशेष चीफ थे, किस संवाददाता थे? पहला नव भारत टाइम्स, दूसरा हिंदुस्तान टाइम्स, तीसरा टाइम्स ऑफ इंडिया, या इनमें से कोई नहीं। तो वे थे नव भारत टाइम्स के चीफ संवाददाता। <laughs> अगला, रघुवीर सहाय किस समाचार साप्ताहिक के प्रधान संपादक थे? तो यहाँ पर हम बात करें तो वे दिनमान, रविवार, आज, अमर उजाला, तो वे थे दिनमान के। ठीक, चलो आगे चलते हैं। दिल्ली मेरा परदेश क्या है? का है निबंध, खा है कहानी, गा है उपन्यास या कविता। दिल्ली मेरा परदेश किसकी रचना है? बोलो किसकी रचना है? अब आप कहोगे ये इधर तो लिखा ही नहीं है तो हम क्या करें, लेकिन मैं पूछ रही हूँ कि दिल्ली मेरा परदेश रचना किसकी है? सहाय जी की। तो वो क्या है? निबंध है। आत्महत्या के विरुद्ध क्या है जिससे कि अधिनायक ली गई है? तो ये एक निबंध है, कहानी है, कविता है, आलोचना है। तो आत्महत्या के विरुद्ध एक कविता ही होगी क्योंकि यह ली गई है, ठीक, आत्महत्या के विरुद्ध एक कविता है जिससे कि अधिनायक कविता ली गई है। ठीक है, रघुवीर सहाय जी का जन्म कब हुआ? ये इतने अंत में प्रश्न रखने के पीछे बहुत बड़ा कारण होता है कि यदि तुरंत पहला दूसरा प्रश्न ये रखते तो आपको वो पहले वाले वीडियो की तुरंत तुरंत वाली बातें याद होती। आप बताओ कि रघुवीर सहाय जी का जन्म कब हुआ? पहला है 9 दिसंबर सन उन्नीस सौ उनतीस को, दूसरा है 19 दिसंबर सन 1930 को, तीसरा है 29 सितंबर 1931 को या 19 दिसंबर 1928 को। बोलो बोलो भाई। पहला 9 दिसंबर सन उन्नीस सौ उनतीस को। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अगला, रघुवीर सहाय के पिताजी का नाम क्या था? उनके पिताजी का नाम क्या था? रघुवंश सहाय, हरदेव सहाय, मणिशंकर सहाय या फिर रघुनंदन सहाय। तो रघुवीर सहाय जी के पिताजी का नाम था हरदेव सहाय। अगला, रघुवीर सहाय का जन्म स्थल कौन सा है? काशी, लखनऊ, मेरठ या आगरा? लखनऊ। अरे वाह भाई, याद है, वेरी गुड। कौन सी कृति रघुवीर सहाय की है? है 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 पूछा है, है नहीं है नहीं पूछा है, ठीक है। अतिरिक्त नहीं, मुर्दा घर, जहाज का पंछी या सीढ़ियों पर धूप में। अब रघुवीर सहाय जी की इनमें से रचना है सीढ़ियों पर धूप में, सीढ़ियों पर धूप में। अधिनायक के रचयिता कौन है? अब आप क्या कह रहे हैं मैडम, हमने तो विकल्प नहीं पढ़े, ऑप्शंस नहीं पढ़े, तुरंत जवाब दिया रघुवीर सहाय जी। वाह, देखेंगे आगे जब आपकी परीक्षाएं होंगी। बहुत सही। हंसो हंसो जल्दी हंसो के कवि कौन है? रघुवीर सहाय, मलयज, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना या फिर धूमिल। तो हंसो हंसो जल्दी हंसो रघुवीर सहाय जी, क्या बात है। रघुवीर सहाय किसके प्रधान संपादक थे? मतलब प्रधान मतलब चीफ एडिटर थे। रविकर के, दिनमान के, साप्ताहिक हिंदुस्तान के या धर्म युग के? तो वे थे दिनमान के प्रधान संपादक। रघुवीर सहाय किस कृति के रचनाकार हैं? जो विकल्प यहां पर दिए हैं वे हैं, पहला तितली के, दूसरा इरावती के, तीसरा चितकोबरा के या फिर कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियां के। तो इनमें से रघुवीर सहाय जी रचनाकार हैं कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियां के।
अगला, रघुवीर सहाय किस शती के रचनाकार हैं? कौन सी शताब्दी? 18वीं शताब्दी, 20वीं शताब्दी, 19वीं शताब्दी या 21वीं शती? तो वे हैं 20वीं शताब्दी के रचनाकार। बहुत बढ़िया। आशा है बहुत ध्यानपूर्वक एकाग्रता के साथ आपने हर एक प्रश्न को सुना है, समझा है और आप हमेशा इसको याद रखेंगे ताकि जब भी परीक्षाओं में प्रश्न किए जाएंगे तो बड़े सोच समझकर आप सही उत्तर या सही विकल्प चुनकर आएंगे। बिल्कुल ऐसा ही होगा। तो बने रहिए magnet brains hindi medium के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। Bye bye, thank you so much.